नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका engine gyan चैनल में। तो हम आज बात करने वाले हैं EICHERENGINE की, चाहे वो 14 एचपी का इंजन हो, 22 एचपी का इंजन हो, 38 का हो, छप्पन एचपी का इंजन हो। तो EICHERENGINE को कार्य में लाने से पहले किन किन बातों पर ध्यान देते हैं, हम आज उसी की बात करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इंजन से कार्य लेने के लिए आवश्यक सलाह। इंजन स्टार्ट करने से पहले, उसे उपयोग में लाने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखते हैं, तो आइए जानते हैं। स्टार्ट करने से पहले चेक करें। इंजन स्टार्ट करने से पहले चेक करें। डीजल टंकी में डीजल का स्तर जांचें और सुनिश्चित करें कि फ्यूल टैंक का जो नोब है वो खुला हुआ हो। दूसरा, इंजन में लुब्रिकेटिंग ऑयल के लेवल का सही होना। यदि ऑयल कम है तो उसे पूरा कर दें। डिपस्टिक से लूब ऑयल चेक करें। अगर लूब ऑयल का लेवल कम है तो उसमें लूब ऑयल डालें और लेवल को फुलफिल कर दें। तीसरा, बेल्टों के टेंशन को चेक करें। यदि आवश्यक हो तो ठीक करें। बेल्ट का टेंशन अगर आपको लग रहा है कि लूज़ है बेल्ट तो उसे टाइट कर दें और अंगूठे से दबा के चेक करें कि टेंशन सही है। चौथा, इंजन को बंद करने वाला नोब का पूरी तरह से अपनी सीट पर बैठना, जो जिससे हम बंद करते हैं इंजन को, वो अच्छे से अपनी सीट पे बैठा हुआ होना चाहिए। पांचवा, इंजन पर लगे सारे लोड को हटा दें। अगर आपने इंजन बंद किया हुआ है, अगर उस पर कोई लोड पहले से डाला हुआ है तो वो स्विच ऑफ कर दें। सारा लोड हटाने के बाद ही इंजन स्टार्ट करें। छठा, इंजन को स्टार्ट करने से पहले उसके फाउंडेशन आदि के नट बोल्ट की टाइटनिंग चेक करना आवश्यक है। ध्यान रहे कि कभी भी चलते इंजन में नट बोल्ट को ना टाइट करें, ऐसा करने से दुर्घटना हो सकता है। तो जब भी आपको नट बोल्ट टाइट करना हो तो बंद इंजन में ही चेक कर लें। चालू इंजन में नट बोल्ट कभी ना टाइट करें। अगर टाइट करेंगे तो किसी प्रकार की दुर्घटना हो सकती है। इंजन को सेल्फ स्टार्टर से स्टार्ट करने के लिए किन किन बातों का ध्यान रखते हैं तो आइए जानते हैं। पहला, स्टार्टर स्विच में चाबी लगाकर ऑन स्थिति की ओर घुमाएं। दूसरा, इंजन को स्टार्ट करने, करने के लिए चाबी को घड़ी की सुई की दिशा में घुमाएं। इंजन स्टार्ट होते ही चाबी पर से दबाव हटाते ही स्वतः ऑन की स्थिति में वापस चली आएगी।
तीसरा, इंजन स्टार्ट करने के लिए स्टार्टर मोटर सेल्फ को कभी भी तीन सेकेंड से अधिक समय तक ना चलाएँ। यदि एक बार इंजन स्टार्ट नहीं होता है तो दोबारा उसे कम से कम 30 सेकेंड के बाद ही स्टार्टर स्टार्ट करने का प्रयोग करें। चौथा, यह भी जांच ले कि oil pressure indicator, battery charging indicator तथा टेम्परेचर गेज ठीक से काम कर रहा है। पांचवा, यदि किसी भी प्रकार की असाधारण स्थिति का अभाव हो तो इंजन को तुरंत बंद कर दें तथा कंपनी के अधिकृत विक्रेता मैकेनिक से संपर्क करें, डीलर से संपर्क करें और मैकेनिक से संपर्क करें। इंजन को हैंडल से स्टार्ट करने के लिए किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है। पहला, engine model triple two H S एवं एक सौ बयालीस एच एस को स्टार्ट करने के लिए हैंडल का प्रयोग किया जाता है तथा ट्रिपल टू ई एस एवं एक सौ बयालीस ई एस को भी हैंडल से स्टार्ट किया जा सकता है। दूसरा, हैंडल से स्टार्ट करने के लिए डीकम्प्रेसर लीवर को फ्लाईव्हील की तरफ कर दें और दबाएं। तीसरा, हैंडल को इंजन में लगाकर घुमाएं। जैसे ही जैसे ही गति बढ़े डीकम्प्रेसर लीवर को वापस अपनी स्थिति में कर दें, इंजन स्टार्ट हो जाएगा। यदि नहीं होता है तो दोबारा उपरोक्त विधि को दोहराएं और आपका इंजन स्टार्ट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं फिर नई जानकारी के साथ नई वीडियो में। तब तक आप खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार।